उदयपुर जिले के गोगुंदा से इस वक्त की बड़ी खबर सामने आ रही है, जहां थाना क्षेत्र के मजावत के कुंडाऊ में एक दर्दनाक घटना सामने आई है, जहां एक पैंथर ने पाँच साल की मासूम लड़की सूरज पिता गमेरा गमेती का शिकार कर लिया। मासूम लड़की घर के बाहर खेल रही थी जब पैंथर उसे जंगल में उठाकर ले गया। मासूम के जोर जोर से चिल्लाने पर परिवार के लोग व आसपास के ग्रामीण मौके पर पहुंचे, लेकिन ग्रामीणों ने मासूम को नहीं पाया, जिससे पूरे क्षेत्र में हड़कंप मच गया और ग्रामीणों में भय का माहौल पैदा हो गया। जिसके बाद मौके पर इकट्ठा हुए लोग हाथों में लठ व हथियार लेकर जंगल में खोजबीन करने पहुंचे। सूचना मिलते ही स्थानीय सरपंच लहरीबाई गमेती मौके पर पहुंच गई और उन्होंने पुलिस व वन विभाग को सूचना दी। इस दौरान ग्रामीणों को मासूम का कटा हुआ हाथ, पैर व शत विकसित शव मिला। ग्रामीण पुलिस पहुंचने का इंतजार कर रहे थे। इसी दौरान पैंथर ने फिर से अटैक किया और मासूम का शव जंगलों में लेकर भाग गया, जिसको लेकर ग्रामीण घबरा गए। सूचना पर गोगुंदा एसडीएम डॉक्टर नरेश सोनी, गोगुंदा तहसीलदार ओम सिंह लखावत, थाना अधिकारी शैतान सिंह नाथावत, वन विभाग के अधिकारी मौके पर पहुंचे, जहां अधिकारी ग्रामीणों की मदद से मासूम बच्ची के शव को ढूंढने की कोशिश कर रहे थे, लेकिन खबर लिखने तक मासूम का शव नहीं मिल पाया है, क्योंकि पैंथर मासूम का शव फिर से जंगल में लेकर चला गया। इस घटना ने ग्रामीणों को झकझोर दिया है, क्योंकि इससे पहले भी छाली में आदमखोर पैंथर ने तीन लोगों का शिकार किया था, जिसको लेकर वन विभाग ने दो पैंथरों को पिंजरे में कैद किया था। अब इस नए हमले ने पूरे क्षेत्र में हड़कंप मचा दिया है और लोग फिर से सुरक्षित रहने के उपाय तलाशने लगे हैं। मासूम के परिजनों का रो रो कर बुरा हाल है। इस घटना के बाद सभी को जागरूक रहने की आवश्यकता है।